नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का विकास हो रहा है वैसे वैसे ही हम एक कदम आगे बढ़ते जा रहे हैं हर चीज़ के अंदर। तो उसी में ही बात करेंगे ऑटोमोबाइल सेक्टर की। दोस्तों, जैसे आपको पता होगा, जब तक लिथियम आयन की बैटरीज़ का आविष्कार नहीं हुआ था तब तक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाना अपने आप में एक सपना जैसा लगता था, क्योंकि लेड एसिड जो बैटरीज़ होती उनमें वेट बहुत ज़्यादा हुआ करता था और उनकी पावर कैपेसिटी भी बहुत कम थी और उनके अंदर स्टोरेज कैपेसिटी भी बहुत कम थी और बहुत ज़्यादा बल्कि हुआ करती थी। लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, जो बैटरीज़ है वो छोटी होनी शुरू हो गई और उनकी पावर कैपेसिटी भी बढ़नी शुरू हो गई है। लेकिन अभी भी वो अपनी फुल पोटेंशियल पर नहीं पहुंची है। अभी इस फील्ड में और भी ज़्यादा टेक्नोलॉजी का विकास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, आज हम उन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जो आने वाले टाइम में ईवी व्हीकल्स को या फिर कन्वर्जन किट्स को और ज़्यादा इफ़िशिएंट बना देंगे। क्योंकि जैसे कि अगर हम बात करें सस्ती गाड़ियों की, तो उसमें तो हम स्क्रैप कर देते हैं, लेकिन बहुत सी गाड़ियाँ बहुत महंगी आती है, जो लाखों की करोड़ों की गाड़ियाँ होती है, उन गाड़ियों को भी गवर्नमेंट जो है पंद्रह या बीस साल के बाद जो है आउट ऑफ सर्विस करने के आदेश दे देगी। तो उस कंडीशन में हम इतना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करके क्या फ़ायदा होगा। तो ये सब देखते हुए काफ़ी ज़्यादा उम्मीद बताई जा रही है कि अब टेक्नोलॉजी किस हद तक जाने वाली है। तो उसमें से हम कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा जो ईवी कन्वर्जन किट्स जो लगेंगी आने वाले टाइम में और जो ईवी गाड़ियाँ होंगी उनके अंदर जो बैटरीज होंगी वो बहुत ज़्यादा एडवांस होने वाली है, जिसके अंदर फास्ट चार्जिंग इस प्रकार की मिलेगी कि उसमें आप पंद्रह से पंद्रह मिनट से लेके आधे घंटे या एक घंटे के अंदर अंदर ही उस बैटरी को फुल चार्ज कर पाओगे। बैटरी की कैपेसिटी को भी इंक्रीज़ किया जाएगा, यानी कि कम वेट के साथ। देखिए दोस्तों, जो भी गाड़ी होती है उसकी अगर आपको एफिशिएंसी बढ़ानी है तो उसका वेट को कम रखना होगा। तो हम कम वेट के साथ अगर अपनी बैटरीज़ की कैपेसिटीज़ को बढ़ा पाए और फास्ट चार्जिंग वाला ऑप्शन दे पाए तो जो गाड़ियां हैं वो बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाएगी। दूसरी बात करी जाए तो जो दूसरा पहलू ये होगा कि जितनी भी संभावित तरीके हैं उससे उन बैटरियों को दोबारा से चार्ज किया जाए। संभावित तरीके से मेरे कहने का मतलब है कि जैसे कि रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम करा जाए, सोलर चार्जिंग की जाए और फास्ट चार्जिंग की जाए। अगर हम चाहें तो विंड से भी चार्जिंग कर सकते हैं, लेकिन वो सब चीज़ों के लिए उसमें काफ़ी ज़्यादा कॉस्टिंग लग जाएगी। फिर भी रीजनरेटिव ब्रेकिंग, ब्रेकिंग सिस्टम जो है वो अभी भी मार्केट में आ रखा है। बहुत सारी इलेक्ट्रिक गाड़ियों में वो फैक्ट्री फिटेड, मतलब कि पहले से ही कंपनियां लगा के भी देती हैं, लेकिन वो थोड़ा सा प्रीमियम गाड़ियों में हो जाता है। अगर आप कन्वर्जन किट्स के अंदर जो रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम वाला लगवाना चाहते हो तो वो काफ़ी ज़्यादा आपको कॉस्टली पड़ने वाला है। तो उसमें तो इतना जल्दी मुझे नहीं लगता कि रीजनरेटिव सिस्टम आएगा ईवी किट्स के अंदर, लेकिन जो फैक्ट्री फिटेड जो ईवी गाड़ियां हैं उसमें वो अभी भी आता है। नेक्स्ट जो पावर का सोर्स है दोस्तों वो है सोलर, क्योंकि बहुत सारी गाड़ियां जो है वो धूप में खड़ी रहती है काफ़ी जगह पर। तो अगर आपकी छत के ऊपर सोलर की अगर कोई चार्जिंग व्यवस्था हो तो उसके ऊपर भी दोस्तों काम चल रहा है। आने वाले टाइम में जो फाइबर यानी कि फैब्रिक जैसे बिल्कुल ही पतले और बहुत कम वेट के सोलर सेल उपलब्ध हो जाएंगे, जिसकी वजह से चार्जिंग करना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा। इसी बारे में भी सिलसिला चल रहा है कि जो सोलर सेल है उनको इतना पतला और हल्का बनाया जाए कि उसको कहीं पे भी इजीली हम चादर की तरह बिछा सकें। दोस्तों इन्फॉर्मेशन के लिए ये वीडियो बनाई गई है कि आने वाले टाइम में ईवीज़ के अंदर बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि ईवीज़ जो है फ्यूचर नहीं बन सकती, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिस प्रकार से पेट्रोल की खोज हुई थी उसके बाद आज तक पहुंचने में लगभग सौ डेढ़ सौ साल लग गए हैं, लेकिन ईवीज़ फिर भी पाँच दस साल के अंदर ही इतनी ज़्यादा पॉपुलर हो गई है। तो एक समय ऐसा आएगा कि आपको पेट्रोल पंप से ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे चार्जिंग स्टेशंस, और वो दिन दूर नहीं जब हर इंसान के पास हर दो में से एक गाड़ी आपको इलेक्ट्रिक देखने को मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।